तुर्ट वेज़ें ते कि अपिसोड में तो आज का वाला एपिसोड फोल ज्यादा इंट्रस्टिंग अप्टेट आचुका है गेम में काफी साथे चेंजिस हो चुके अभी गेम को यूज करते हैं मेरेको भी काफी टाइम हो चुका है मेरे को जो तो अच्छा लगा है शब्सक्राइब तरिब बाइरा कनेवाले या पर ऒढंव अपकृब्ली करूद करुका है और बैद में क्या अप्डेट करने वालो हूं आगे आने वाली वीडियोग है आपन कुछ अपने ताउनल 13 पर अप्ग्रेड वगेरा करने वाले यहां पर वड़न वगेरा को में अप्ग्रेड करूंगा एंड बताऊंगा लेब में क्या अप्ग्रेड करने वालों आगे आने वाली वीडियो में so stay tuned रहेना like करना share करना and subscribe करना let's just begin guys first of all I am just upgrading my grand warden so guys CWL just आ चुका है CWL स्टार्ट होने में guys अगर मैं दिखा हूँ आपको तो 18 हो रहे है so guys मेरा यहाँ पर aim का CWL स्टार्ट होने से पहले पहले मेरे warden को 47 तक करना but guys यहाँ पर अपन aim को complete करके aim से भी आगे निकल जाने वाला है क्योंकि मैं पाई एक बुको फिरो भी पढ़ा है and यहाँ पर अपन अपने grand warden को एक level और अपकर लेगे so guys यहाँ पर 48 में warden कर चुका हूँ so केवल 2 level मेरे warden को अपकरना है and उसके बाद मेरा warden भी यहाँ पर हो जाने बाला है max and वो वैसे भी cwl में जो भी bonus मिलेगा उससे 2 level अपन इसली अपने grand warden को अपग्रेड कर लेगे and अपने पर warden हो जाएगा make and profile में अभी जो heroes मेरे देख सकते हो king बहुत पीछे queen max से royal champion max से and warden भी max हो जाएगा उसके बाद 16 level और king को अपकरना है फिर अपन केवल king पर वर्ट करेगे and जैसे king max हो जाएगा वैसे ही अपन legend league में आ करके तबहाई मचाने वाले है भाई legends थोड़ी दिन ओवर रुख जाओ यार फिर अपना आएगे legend में तबहाई मचा आएगे कोई दिक्कत नहीं ठीक है and अब बात करें events की तो events काफी जादा चल रहा है आप देख सकते हो यहाँ पर अगर मैं दिखाओ मैंने use किया super wall breaker तो वो event अपन complete कर चुके and अभी मिरको super barbellion में cc में लेकर के complete कर रहा हूँ event अगर दिखाओं तो यहाँ पर आप मेरे जो अभी army camp आप देख सकते हो 6 में यहाँ पर super barbellion को ले रखा है अपने cc के अंदर जिससे कि में इवेंट को जल्दी से complete कर पहा हूँ and उसके अपर जो दो event challenges बचेगे बाकियों उनको भी तीरे तीरे करके हम ट्राय करेंगे करने का and नीचे की तरह बात करें तो दो और event आचुके guys यहाँ पर एक Pekka का event है जिसमें कुल मिला कि आप देखो तो 50 gems मिल रहे double of obstacle है उसको और बेच भी दोगे तो 50 gems मिल जाएगे and उसमें अपन 10 attacks कर चुके and town hall breaking में अपन 9 town hall को रेक कर चुके तो काफी तदे events है काफी जादा gems यहाँ पर super deal दे रही है तो लूट लो जल्दी से and चलिए अब guys अपन super barbellion को cc में लेकर एक attack करने जा रहे and first of all I am in titan 2 so clouding वापिस से शुरू हो गया मेरेको थोड़ा दाउन करना पड़ेगा वापिस trophies but अभी 4x star bonus है so मैं अभी नहीं जोच रहा trophy down करने का क्योंकि यार जितना उपर league में होगे उतना अच्छा bonus मिलेगा so that's why अभी अपने star bonus जब तक चलेगा तब तक थोड़ा top में titan 2, titan 1 में रहूंगा फिर नीचा जोंगो titan 3 या champion 1 and थोड़ा और farming करेगे cwl खेलेगे and बहुत amazing करने वाले ठीक है and आप सबी दोचरों के वीडियो face game नहीं है जी हाँ दोस्तो face game यार देखो face game की बात यह है face game में कर सकता हूँ बट यार जो वो होती है न अपने पास छीजे face game को easily करने के लिए वो मेरे पास नहीं है जो में face game करता था guys वीडियो में वो बहुत ही जाधा typical and बहुत ही जाधा lengthy तरीका हो जाता था and उससे मेरे को time भी बहुत जाधा लगता था video बनाने में and उसके साब से guys यहाँ पर मेरे को इस वीडियो में थोड़ा cut out लगाना पड़ा क्योंकि base मिलने में बहुत जाधा time लग रहा था तो माफ कीजिएगा but अपन अभी एक base पर down हो चुके so इस वाले base को अपन target करने वाले काफी अच्छा loot यहाँ पर देखने को मिल रहा है so guys अपन यहाँ पर attack करें मैं किस side से attack करूँगा guys मैं जाऊंगा इस side से क्योंकि guys मेरा अभी चो attack वो pickup हो बेट है यहाँ पर इस वाले session में दो wizard tower और एक multiple inferno अपन को देखने को मिल रहा है so easily मेरे को उसको down करना जादा important है so first of all अपन funnel create करने के try करते double baby dragon deploy करते चिससे एक थोड़ा समें funnel create कर रहा हूँ and easily अपन funnel create कर लेगे क्योंकि मैं हमेशा 4 baby dragons लेकर आता हूँ for funneling so बहुत जादे easy कर देता यह funnel को आप देख सकतो बिल्कुल easily अपने बिल्कुल funnel create अपन कर चुके है so चलिए अब डेक में आगे की तरफ बढ़ते world record drop करते हैं दो पेका, तीन, चार पेका king, queen and warden के साथ मैं अपन यहाँ पर use करेगे healers, healers के पीछे, bowlers and यहाँ पर मैं अभी क्या बचा के रखने वाला हूँ अपने royal champion को जो ending में अगर कोई apartment या बच जाता है तो वहाँ पर clearing करने के बहुत ज़्यादा काम में आता है so अपना भी बचा के रखेगे and first rage spell यहाँ पर मैं down करने वाला हूँ जिससे पेका वगेर अपने आगे की तरफ निकल जाए and यहाँ पर अपन king का ability use कर लेगे ताकि मैंने troops थोड़े बहुत भटके ना center of the base चले जाए and जहाँ तक है अपना raker wall raker बिल्कुल center of the base जा रहा है and center में अपने एक और rage spell यूज़ करेगे यहाँ पर यूज़ करेगे ability of grand warden so कोई issue नहीं है यहाँ पर town hall अपन break कर चुके है and यहाँ पर में यूज़ करूँगा अपना royal champion and इस तरफ अपन सारे के सारे bat spell यूज़ करने वाले है bat spell के लिए एक freeze and royal champion ने easily target कर लिया जो multi target infernose ते उनको एक और freeze मेरे को महीं करना पड़ेगा बाकि अभी scatter shot बचा है ability use करेगे scatter shot को मेरे को थोड़ा जल्दी freeze करना पड़ेगा क्योंकि problem create कर सकता है कर दी guys so यहाँ पर कुछ एक wizard for funneling for funneling क्या मतलब में क्या बोल रहा हूँ guys easy three star attack है कोई problem नहीं होने वाला attack में and by funneling नहीं मेरे को clearing बोलना था बट कोई बात नहीं हो जाता है माफ करिएगा गुस्ते में इदर विदर निकल जाते है क्योंकि attack जब थोड़ा बिगरता है तो गुस्ता तो आई जाता है and what about this waterfall guys attack में भी waterfall मतलब यार seriously कुछ अच्छा किया इन्होंने theme थोड़ा अच्छा किया अपने base का so मेरे को जो काफी अच्छा लगा and attack कैसा लगा comment करके बता ना क्योंकि तभाई मचा थी three star attack के साथ में काफी easily अपना three heroes के health full है चार पेका जिन्दा है and ये base अपनने easily three star clear कर लिया with awesome loot so loot तो यहाँ पर काफी ताद awesome थी वापिस से अपन super barbarian मांगने वाले cc में and यहाँ पर चाहिए अपनको एक wall breaker double ठीक है ये donation करना है इसलिए बना रहा हूं में कोई issue नहीं है and guys यहाँ पर आपको कौन सा super troop सबसे अच्छा लगा comment करके बताना first of all जहाँ तक मैंने use किया है guys अच्छा रहेगा बार्बेलियन तो भाई वाई वाल ब्रेकर का स्पेस यहाँ पर कर दिया गया है guys 8 का तो भाई यह यार एक मतलब आप सोचो आप कोई wall open करना है तो 4 wall breaker लेकर जाते हो तो वह open कर देगा अब 4 wall breaker की जगे आप केवल एक wall breaker लोग है केवल एक 4 के बदल एक तो यार यह housing space नहीं बढ़ाते है तो यह बाद आई इनका बहुत ज़्यादा उपी हो जाता बट फिर वही है नर्स करना पड़ता कुछ यह defense इसको powerful करना पड़ता ऐसा कुछ करना पड़ता तो balance ज़्यादा करना पड़ता क्योंकि लिक्स चैनल पे नहीं मिलते लिक्स महा मिलेगे आपको जो भी हमार को पता चल जाता है तो जाकर इस चर्गन पर जरूर से follow कर देना इन वीडियो को कर देना like क्योंकि यार इसी तरह की amazing videos हम लेकर आते रहते हैं और गाइज अभी जो next episode अपनी वीडियो का होने वाला है अभी मैं town hall 11 को थोड़ा rest दे रहा हूं अपने base को क्योंकि town hall 13 पे काफी जादा new चीज आई है तो मेरेको उनको cover करने में अभी time लगने वाला है इसलिए अभी आपन तोड़ी town hall 13 पे बर्क कर रहें ऐसा नहीं है town hall 11 वाल एपिसोड बंद होगे वो भी में बड़ा जल्दी आपके लिए लेकर आने वाला हूँ यहाँ पर बात करें गाइज मैं अपनी वेलकरी को next वाल एपिसोड में max करूँगा वेलकरी के साथ मैं अपन पॉजन स्पेल को भी max कर लेगे और उसके पाथ जो बार्बेलियन बचे का है और मिनियन बचे का उनको भी अपग्रेड पर लगा देगे तो यही सब कुछ है और वाल्स भी 50 पीसेज नियों आ चुके जो मेरेको अपग्रेड करने है अगर मैं अब भी आपको दिखाऊं तो मिनको 46 वाल्स और अपग्रेड करनी है मतलब आप समझ सकते हो गाईज एक बार में रिमूव ओल करके दिखातों गाईज 104 वाल्स हो चुके है लेवल 14 सब कुछ करेगे एंड वीडियो में अच्छा लगा हो तो गाईज लाइक करिएगा शेयर करिएगा चैनल पर यह हो तो सब्सक्राइब कीजिगा इंड में आप सब इस एक बार शेयर कर रहा था इस वीडियो में फेस्केम नहीं किया गया है क्योंकि फेस्केम वीडियो पर भी कोई सपोर्ट नहीं था एक वीडियो के पीच में 6 गंटे 6 ओवर लगते थे मेरेको फेस्केम वीडियो रिकॉर्ड करके एडिट करके अपलोड करने में बद जब उससका में Response देखता था मेरें को Response नहीं मिलता था इतना जितनी मेरी महनत थी So I just think now कि मैं टेंशन लेलेकर इतना जदा महनत करकर work करूं And support नहीं मिले तो यार वह बगड जाती है बात तो अब facecam वीडियो नहीं होने वाली, अगर आप चाहते हो facecam वीडियो में वापिस से start करूँ तो आपको support करना पड़ेगा, हर एक वीडियो को like करना होगा, हर एक वीडियो को share करना होगा, जब वीडियो पर views 1K plus आने लग जाएगे, हर वीडियो पर, then मैं अपना facecam वापि share subscribe कर देना, चलिए मिलते next episode में, और कोई updates से related, आपको कुछ भी question मोच चना हो, नीचे comment section पूरा available है, मैं answer कर दूँगा, जाकर आप पूछ सकते हैं, चलिए bye bye tata, clash on stay safe, stay home, अभी के लिए quarantine रही है, घर के अंदर रही है, 15 दिन का over wait करना है, कोई बात नहीं हो जाएगा, च बात नहीं हे खो दो, खो जात रही है, बात आप सकते हैं, थाफ एढर मत भी करना ही आपको का रही है, कर दो सादे दूद warfare जजद थेते हैं, आपको कर पूेम AMI को जजए हैं, जापको किसा है, को क違 मते हैं, आपको कर दोद